प्रश्न दिया गया है कि रेखा three x plus two y minus z minus four equal to zero and four x plus y minus two z plus three equal to zero का सममित समीकरण ज्ञात कीजिए। तो पहले हम ये मान करके चलते हैं कि माना एल एम एन दी हुई रेखाओं के दिक कोज्याएँ हैं। और यह रेखा समतलों three x plus two y minus z minus four equal to zero और four x plus y minus two z plus three equal to zero समीकरण एक, समीकरण दो में स्थित है। तो एल एम एन एक्स के स्थान पर एल, वाई के स्थान पर एम और जेड के स्थान पर एन, कांस्टेंट टर्म को हम एलिमिनेट करके अल्टीमेटली लिखेंगे three L plus two m minus n equal to zero और four l plus m minus two n equal to zero. अब इन दोनों समीकरणों को वज्रगुणनखंड विधि से सरल करेंगे तो L upon two into minus two that is minus four, फिर minus sign one into minus one that is minus one, तो minus minus plus one, then minus m upon three into minus two minus six minus four into minus one minus four, then n upon three into one three minus four into two eight, तो ये माइनस एट। तो इसको सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा L upon minus three equal to m upon two equal to n upon minus five, और माइनस साइन से अगर मल्टीप्लाई करें तो मिल जाएगा L upon three equal to m upon minus two equal to n upon five. तो इस प्रकार दी हुई रेखा के दिक अनुपात तीन ऋण दो पाँच है। माना यह रेखा समतल z equal to zero पर है या z equal to zero से मिलती है। तो समीकरण एक और दो में z equal to zero put करेंगे तो हमें समीकरण मिल जाएगा three x plus two y minus four equal to zero और four x plus y plus three equal to zero. अब इन दोनों समीकरणों को वज्रगुणनखंड विधि से हल करते हैं। तो x upon two into three that is six minus one into minus four minus four, तो minus minus plus, then three into three nine minus four into four sixteen equal to one upon three minus eight. Solve करेंगे तो मिल जाएगा x upon ten equal to minus y upon twenty five equal to one upon minus five. तो यहाँ से जब तुलना करेंगे पहले और अंतिम की तो x बराबर मिल जाएगा ऋण दो, और दूसरे और अंतिम पद की तुलना करेंगे तो y बराबर पाँच, ये मिल जाएगा। तो इस प्रकार रेखा पर एक बिंदु जो है, रेखा पर एक बिंदु के निर्देशांक हमें चाहिए थे, तो ये है माइनस टू फाइव और जीरो है। इस प्रकार रेखा का जो समीकरण है, रेखा का अभिष्ट समीकरण, so x minus minus plus two upon three, y minus five upon minus two और z minus zero upon five. तो ये वह उत्तर है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। अगला प्रश्न दिया गया है कि बिंदु एक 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 से होकर जाने वाली उस समतल का समीकरण ज्ञात कीजिए जो रेखा x plus y plus z plus one equal to zero और four x plus y minus two z plus two equal to zero पर लंब है। तो पहले हम यह मान करके चलेंगे कि रेखा की जो दिक् कोज्या है एल एम और एन है, और फिर इन दोनों समीकरणों से हम एल एम और एन में दो समीकरण ज्ञात करेंगे और फिर वहां से हमें दिक अनुपात ज्ञात हो जाएगा और दिक अनुपात ज्ञात करने के बाद हम समतल का समीकरण ज्ञात कर सकते हैं। माना कि माना कि रेखा की दिक कोज्याएं एल एम एन है, चूंकि रेखा समतलों x plus y plus z plus one equal to zero और four x plus y minus two z plus two equal to zero के अभिलंबों पर लंबवत है, के अभिलंबों पर लंबवत है। तो यहाँ से हम x, y और z के स्थान पर क्रमशः l, m और n और कांस्टेंट टर्म को एलिमिनेट करके हम नया समीकरण ज्ञात करेंगे। तो मिल जाएगा L plus M plus N equal to zero इस समीकरण से। यहाँ से मिल जाएगा four L plus M minus two N equal to zero. अब इन समीकरणों को हम सरल करते हैं वज्रगुणनखंड विधि से, तो हमें मिल जाएगा L upon one into minus two that is minus two minus one plus one one equal to minus M upon one into minus two that is minus two, फिर minus four into one four equal to N upon one minus four. जब इसको सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा L upon minus three equal to M upon six equal to N upon minus three. तो अनुपातिक रूप से हम इसको माइनस थ्री से माइनस थ्री डिनोमिनेटर से कैंसिल कर सकते हैं, तो मिल जाएगा L upon one equal to M upon minus two equal to N upon one. मान के चलते हैं कि ये समीकरण एक है। तो अगला प्रश्न, प्रश्न के उस भाग में दिया गया कि बिंदु एक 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 से होकर जाने वाली समतल का समीकरण। तो हम लिखेंगे कि बिंदु एक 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 से होकर जाने वाले समतल का समीकरण, तो ये होता है a into x minus x one plus b into y minus y one, ये बिंदु plus c z minus z one that will be equal to zero. मान के चलते हैं कि समीकरण दो है। यह समतल समीकरण एक द्वारा प्राप्त दिक अनुपात वाली रेखा के लंब। तो यह कि यदि समतल समीकरण एक द्वारा प्राप्त दिक अनुपात वाली रेखा के लंबवत है, ऐसा प्रश्न में दिया गया, तो हम यहाँ से लिखेंगे, तो हम यहाँ से लिख सकते हैं a upon L equal to B upon M equal to C upon N. तो यहाँ से मिल जाएगा a upon one equal to B upon minus two equal to C upon one. अब यह मान करके चलते हैं कि ये के के बराबर है, तो यहाँ से मिल जाएगा a equal to k, b equal to minus two k और c equal to again k। इन मानों को समीकरण दो में रख देंगे।
तो समीकरण दो में ए बी सी का मान रखने पर अभिष्ट समीकरण, तो यहाँ से मिल जाएगा k into x minus one minus two k into y minus one plus k into z minus one equal to zero. So यहाँ से हम k को कैंसिल कर सकते हैं और अल्टीमेटली हमें मिल जाएगा x minus one minus two y minus one plus z minus one equal to zero. और इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा x minus two y plus z. So ये माइनस वन और माइनस माइनस प्लस टू और ये माइनस वन, तो अल्टीमेटली कैंसिल होकर के जीरो आ जाएगा। सो हमें जो समीकरण चाहिए था समतल का वो है x minus two y plus z equal to zero, और यही वह अभिष्ट उत्तर है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था। इसमें अगला प्रश्न दिया गया है कि बिंदु एक दो तीन से होकर जाने वाली उस रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए जो रेखा x ऋण y धन दो जेड बराबर पाँच और तीन एक्स धन y धन z बराबर छः के समांतर है। कुछ पुराने वाले जो केस था उसमें दो बिंदु से होकर जाने वाली जो रेखा था उसके लंबवत थी। यहाँ पर हमें एक बिंदु से होकर जाने वाली और दो रेखाओं के समांतर रेखा का समीकरण ज्ञात करना है। तो जो समतल के समीकरण दिए गए हैं, समतल के समीकरण, so this is x minus y plus two z equal to five और three x plus y plus z equal to six. माना इनकी दिक को जाए एल एम एन है, ये समतल के समीकरण है। तो इन माना इनकी दिक को जाए एल एम एन है किसकी, जो हमारी सरल रेखा है एल एम एन है, इसकी दिक को जाए तो इससे संबंधित जो समीकरण बनेगा एल एम और एन में, तो ये मिलेगा L minus M plus two N equal to zero और three L plus M plus N equal to zero. तो इन दोनों समीकरणों को हम सरल करेंगे वज्रगुणनखंड विधि से, तो हमें मिल जाएगा L upon minus one minus two equal to minus M upon one minus six equal to N upon one plus three. तो सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा L upon minus three equal to M upon five equal to N upon four. ये हमें मिल गया। तो अब हम वह समीकरण ज्ञात कर सकते हैं कि अतः बिंदु एक दो तीन से होकर जाने वाली तथा दी हुई रेखा जिसके दिक अनुपात ऋण तीन पाँच चार हैं के समांतर रेखा का समीकरण। ये मिल जाएगा x minus one upon minus three equal to y minus y one upon b equal to z minus z one upon n A B C, ये फोर। तो ये वह अभिष्ट उत्तर है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था।
बिंदु x1 y1 z1 से रेखा x minus alpha upon L equal to y minus beta upon m equal to z minus gamma upon n की लंबवत दूरी ज्ञात करना। रेखा का समीकरण है x minus alpha upon L equal to y minus beta upon m equal to z minus gamma upon n। माना कि यह समीकरण एक है। बिंदु P x1 y1 z1 से रेखा एक पर PM लंब डाला। रेखा एक पर एक बिंदु A alpha beta gamma लिया। तो चि, तो चित्र में आप इस प्रकार देख सकते हैं कि AP का रेखा एक पर डाले गए लंब का जो प्रक्षेप है AM, वो हमें मिल जाएगा। AM equal to x one minus alpha whole into L plus y minus y one minus beta whole into m plus z one minus gamma whole into n. A M equal to x minus alpha into L plus y minus beta into m plus z one minus gamma into n. समकोण त्रिभुज ए पी एम, इसमें आप देख सकते हैं कि कर्ण का वर्ग ए पी का वर्ग होगा और आधार का वर्ग धन लंब का वर्ग, इस प्रकार लिख सकते हैं। तो हमें मिल जाएगा A P square equal to A M square plus P M square. यहां से हमें कैलकुलेट करना है पी एम स्क्वायर, तो हमें मिल जाएगा P M square equal to A P square minus A M square. तो हम इसको लिखेंगे P M square equal to x one minus alpha square plus y one minus beta square plus z one minus gamma square minus x one minus alpha into L plus y one minus beta into m plus z one minus gamma into n का स्क्वायर। तो इस प्रकार यदि पी एम इक्वल टू लिखेंगे तो राइट हैंड साइड में जो जो पद है उसका वर्गमूल लिखना होगा। तो इस प्रकार यह हमें मिल जाएगा।
आइए देखते हैं इससे संबंधित कुछ प्रश्न।
प्रश्न दिया गया है कि एक दो तीन से, या बिंदु का निर्देशांक है, से रेखा x ऋण छह बटे तीन बराबर y ऋण सात बटे दो बराबर z ऋण सात बटे ऋण दो की लंबवत दूरी ज्ञात कीजिए। तो पहले रेखा का जो समीकरण दिया गया है वहां से हम यह ज्ञात कर सकते हैं कि ये रेखा किस बिंदु से होकर के जाती है और उसके बाद आगे हम प्रक्रिया करते हैं। दी हुई रेखा के समीकरण, ये क्या दिया हुआ है, x minus six upon three equal to y minus seven upon two equal to z minus seven upon minus two. मान लेते हैं कि ये एक है, तो यह जो रेखा है ये बिंदु छः सात सात से होकर के जाती है। इस समीकरण से हम यह कंक्लूजन निकाल सकते हैं। अब जो बिंदु है ऐसे हम P मान करके चलते हैं, एक दो तीन से रेखा एक पर अगर हम लंब खींचें और ये मान करके चलते हैं कि ये PN है, तो चित्र में कुछ इस तरीके से हम इसे दर्शा सकते हैं कि ये A है और यहाँ पर बिंदु है P, इससे हम यहाँ पर लंब खींच रहे हैं, ये है N और A से P को हमने मिला दिया। इसका निर्देशांक है छः सात सात और P का निर्देशांक है एक दो तीन और यहाँ पर लंब है, अतः यह समकोण है। तो इस प्रकार हम ए पी कैलकुलेट कर सकते हैं, ए से पी के बीच का बीच की दूरी। तो ये सिक्स माइनस वन का square plus seven minus two का square plus seven minus three का square. So that will be equal to five square plus again five square plus four square. Solve करेंगे तो मिल जाएगा पच्चीस धन पच्चीस धन सोलह, पच्चीस धन पच्चीस धन सोलह और फिर इसका वर्गमूल, तो ये हमें मिल जाएगा वर्गमूल छियासठ। अब रेखा एक की यदि हमें दिक कोज्याएं ज्ञात करनी हो, रेखा एक की दिक कोज्याएं, तो ये हमें मिल जाएगा तीन दो ऋण दो और तीन दो और ऋण दो, लेकिन इन सब के वर्ग का योग होगा, फिर उसका वर्गमूल निकालेंगे। तीन का वर्ग नौ, दो का वर्ग चार, दो का वर्ग चार, चार चार आठ और आठ आठ सोलह सत्रह, वर्गमूल सत्रह। तो इस तरीके से तीन बटे वर्गमूल सत्रह, दो बटे वर्गमूल सत्रह और ऋण दो बटे वर्गमूल सत्रह, तीन बटे वर्गमूल सत्रह, दो बटे वर्गमूल सत्रह और ऋण दो बटे वर्गमूल सत्रह। ये दिक कोज्याएँ हमें ज्ञात हो चुकी है। तब ए एन बराबर हम यह लिख सकते हैं ए पी का रेखा एक पर प्रक्षेप। तो रेखा पर प्रक्षेप ये हम निकालते हैं x minus x one into L plus y minus y one into m plus n minus z minus z one n. इस सूत्र का उपयोग करके हम प्रक्षेप निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर चाहे तो हम x two y two z two इस प्रकार भी लिख सकते हैं। तो दो रेखा दो बिंदु से होकर के जा रही है। पहली इसको हम मानते हैं कि ये x two y two z two है और ये एक्स वन वाई वन और ये जेड वन है। तो मिल जाएगा six minus one into L. तो ये एल के स्थान पर हम लिखेंगे तीन बटे वर्गमूल सत्रह धन सात ऋण दो गुना दो बटे वर्गमूल सत्रह धन seven minus three minus two by root seventeen. Solve करेंगे तो मिल जाएगा छः ऋण एक पाँच पाँच और तीन का गुणा करेंगे मिल जाएगा पंद्रह बटे वर्गमूल सत्रह। सात में दो घटाएँगे मिल जाएगा पाँच पाँच दूनी दस दस बटे वर्गमूल सत्रह। इसी तरीके से सात ऋण तीन करेंगे मिल जाएगा चार चार गुणा ऋण दो मिल जाएगा आठ बटे वर्गमूल सत्रह। तो इसको सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा सत्रह बटे वर्गमूल सत्रह, सरल करने पर आपको मिल जाएगा वर्गमूल सत्रह। तो P से N का जो डिस्टेंस है ये वर्गमूल सत्रह है और A से P का जो डिस्टेंस है ये वर्गमूल छियासठ है। तो पाइथागोरस प्रमेय का उपयोग करके हम ए एन का जो डिस्टेंस है ये कैलकुलेट कर सकते हैं। सो ए से पी का जो डिस्टेंस है वर्गमूल छियासठ है और ए एन जो है ये वर्गमूल सत्रह दिया है। तो अब हम पी एन निकाल सकते हैं पाइथागोरस प्रमेय का उपयोग करके। सो अभिष्ट लंबाई पी एन बराबर वर्गमूल ए पी का square minus A N square. So यहाँ से आपको मिल जाएगा वर्गमूल छियासठ ऋण सत्रह मिल जाएगा आपको उनचास और उनचास का वर्गमूल सात। तो ये जो लंबाई है यह सात इकाई है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था।
अब हम जियोजेब्रा को यूज करके उसको करते हैं। माना कि हमारा जो पहला पॉइंट है वो ए है, जो कि है वन थ्री, इस तरीके से इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट है। इसके बाद जो रेखा का समीकरण है ये है x minus six upon three is equal to y minus seven upon two, y minus seven upon two is equal to.
Z minus seven upon minus two ये। तो हमें ये पॉइंट मिल चुका है, ये रेखा मिल चुका है। अब हम एक लंब रेखा खींचेंगे तो ये आप तीसरे बटन पर यहाँ पर आपको दिखाई देगा परपेंडिकुलर लाइन, जो कि इस पॉइंट से पास होता है और इस STRAIGHT LINE के परपेंडिकुलर। जैसे ही आपने ये बटन क्लिक किया ऑटोमेटिकली ये लाइन परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ हो चुका है। अब हमें परपेंडिकुलर लाइन और दोनों लाइन का इंटरसेक्शन फाइंड आउट करना है, तो ये हमने इंटरसेक्शन पे क्लिक किया। ये पहला हमारा ऑब्जेक्ट परपेंडिकुलर लाइन और दूसरा वो लाइन जो हमें पहले से दिया था, ये वो इंटरसेक्शन पॉइंट हमें मिल गया थ्री फाइव नाइन। अब हमें ए और बी का डिस्टेंस कैलकुलेट करना है, तो D I S T A N C E distance ये एक फंक्शन होता है जियोजेब्रा में, जो कि ए बी जैसे आपने एंटर किया आपको मिल गया सेवन, अर्थात रेखा और उस बिंदु की लंबवत दूरी सात इकाई है। दूसरा, अगर आप फिर से सिर्फ डायरेक्ट पैरामीटर पास करके चेक करना चाहें तो लिख सकते हैं डिस्टेंस के बाद में पहले पैरेंथेसिस में वो पॉइंट का कोऑर्डिनेट वन टू थ्री और उसके बाद कॉमा लगा करके दूसरे अगेन दूसरे पैरेंथेसिस पर हम दूसरा पॉइंट का कोऑर्डिनेट लिखेंगे जो कि है थ्री फाइव नाइन। जैसे आप एंटर करेंगे अगेन आपको सेवन यूनिट दिखाई देगा। तो इस तरीके से वेरीफाई होता है कि हमने जो मैनुअल प्रोसीजर से कैलकुलेट किया डिस्टेंस वो और ये जियोजेब्रा दोनों क्रॉस स्टडी होता है, दोनों आंसर सेम है।
प्रश्न दिया गया है कि बिंदु टू माइनस वन फाइव से रेखा x minus eleven upon ten equal to y plus two upon minus four equal to z plus eight upon minus eleven पर डाले गए लंब की लंबाई एवं लंब पाद के निर्देशांक ज्ञात कीजिए। तो पहले हम रेखा पर स्थित किसी बिंदु का निर्देशांक ज्ञात कर लेते हैं। दिया हुआ बिंदु जो है दो ऋण एक पांच तथा रेखा का जो समीकरण है ये है, ये बिंदु का मान के चलते हैं कि ये P के बराबर है या बिंदु P का निर्देशांक है। रेखा का समीकरण है x minus eleven upon ten equal to y plus two upon minus four equal to equal to z plus eight upon minus eleven equal to r। मान करके चलते हैं कि ये r के बराबर है। तो हम लिखेंगे कि रेखा एक पर स्थित किसी बिंदु के निर्देशांक तो यहाँ से हम पहला और अंतिम पद को सरल करेंगे तो तिर्यक गुणा करेंगे तो मिल जाएगा ten r plus eleven equal to x. तो ये हम लिखेंगे टेन आर प्लस इलेवन, इसी तरीके से minus four r minus two और minus eleven r minus eight, ये बिंदु के निर्देशांक है। ये जो निर्देशांक है इसको हमने माना एन। तब P और एन, पी एन के दिक अनुपात, तो दिक अनुपात यदि एक बिंदु x one y one z one और दूसरा बिंदु x two y two z two हो तो उसका दिक अनुपात होता है x two minus x one, y two minus y one और z two minus z one. तो इसी प्रकार यहाँ पर ten r plus eleven minus two और फिर minus four r minus two minus और माइनस प्लस वन और minus eleven r minus eight minus five ये होंगे। तो यहाँ से हम निकाल सकते हैं value ten r plus nine और minus four r minus one और minus eleven r minus thirteen, ये दिक अनुपात हमें प्राप्त हुआ है। चूंकि बिंदु P से रेखा एक पर डाले गए लंब का पाद n है, जैसे कि चित्र में दर्शाया गया है P और N, तो उसका जो लंब पाद का निर्देशांक है n। तो इसलिए जो रेखा एक और पी एन जो है यह लंबवत है, एक दूसरे के म्यूचुअली परपेंडिकुलर है। तो यहाँ से इस अवधारणा का उपयोग कर सकते हैं और लिखेंगे हम ten into ten into ten r plus nine then minus four this into this plus this into this, तो minus four into minus four r minus one minus eleven into this minus eleven r minus thirteen equal to zero. तो इसको सॉल्व करेंगे और आर का मान ज्ञात करेंगे तो यहाँ से मिल जाएगा hundred r plus ninety minus minus plus sixteen r plus four minus और minus plus one twenty one r plus one forty three equal to zero. तो जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा two thirty seven r plus two thirty seven equal to zero. So that implies r equal to minus one. R equal to minus one मिल गया तो हम बिंदु P के बिंदु N के निर्देशांक ज्ञात कर सकते हैं। इसलिए बिंदु N के निर्देशांक तो यहाँ पर टेन इंटू आर, आर की जगह माइनस वन रखेंगे तो मिल जाएगा माइनस टेन प्लस इलेवन, फिर minus minus plus four plus four हो जाएगा और फिर माइनस टू, फिर अगेन ये इलेवन माइनस एट अर्थात वन टू थ्री, ये बिंदु का निर्देशांक है एन के। अब हमें लंब पाद के निर्देशांक एन तो मिल गया, अब लंब की दूरी निकालनी है, लंब की लंबाई निकालनी है। तो यहाँ पर इसका मतलब ये है कि पी एन जो है ये बिंदु P that is two minus one five और N that is one two three, इस दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी है। तो यहाँ से मिल जाएगा टू माइनस वन का square plus minus one minus two का square plus five minus three का स्क्वायर। तो यहाँ से मिल जाएगा two minus one that is one, one का square one, minus one minus two minus three, minus three का square plus nine, five minus three that is two, two का स्क्वायर फोर, तो मिल जाएगा यहाँ पर रूट फोर्टीन। तो यही उस लंब की दूरी है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। प्रश्न दिया है कि बिंदु दो ऋण एक तीन का समतल तीन एक्स ऋण दो वाई धन जेड बराबर नौ का प्रतिबिंब ज्ञात कीजिए। तो इसे एक चित्र के माध्यम से समझते हैं कि यदि हम मानकर चलते हैं कि ये समतल है और यह उस बिंदु का निर्देशांक है जो कि दिया गया है टू माइनस वन थ्री और ये समतल है three x, three x minus two y plus z equal to nine. तो पहले हम इससे यहाँ तक परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं। तो ये मान के चलते हैं बिंदु P है और ये N है। तो इस बिंदु का निर्देशांक यदि हमें मिल जाएगा तो कहा गया है कि P का प्रतिबिंब ज्ञात कीजिए। तो यहाँ से यहाँ की B की दूरी मान के चलें कि यदि ये T है तो यहाँ से फिर से पुनः N से इसी लंब में आगे की ओर एक बिंदु होगा M, जिससे इसकी दूरी पुनः T के बराबर होगी। तो इसका मतलब ये कि M और P का जो मध्य बिंदु है यह N है। तो इस अवधारणा का उपयोग करके हम M का निर्देशांक ज्ञात कर सकते हैं। चलिए आइए देखते हैं कि इसे कैसे सॉल्व करेंगे। समतल का समीकरण यह है थ्री एक्स, यह है three x minus two y plus z equal to nine. मान लेते हैं कि समीकरण एक है। तो समतल एक की दिक् कोज्याएं, तीन ऋण दो एक है, ये ये और ये, इसका गुणांक। तो यहाँ से हमें दिक् को ज्या मिल गया। तो बिंदु P, P दो ऋण एक तीन से समतल एक पर डाले गए लंब पाद, लंब का पाद, लंब का पाद n है, ये वाला पॉइंट n है। तब पी एन समतल एक के अभिलंब के समांतर है। तब हम पी एन का यदि समीकरण लिखने कहा जाए तो हम लिखेंगे x minus two upon three, ये y minus minus plus और ये upon minus two equal to z minus three upon one. मान करके चलते हैं कि ये r के बराबर है। समीकरण दो। तब रेखा दो पर स्थित किसी बिंदु के निर्देशांक थ्री आर प्लस टू, पहले और अंतिम की तुलना करेंगे तो थ्री आर प्लस टू मिल जाएगा, y का निर्देशांक मिलेगा minus two R minus one और z का निर्देशांक मिलेगा आर प्लस थ्री। यदि यह समतल पर स्थित है तो समतल के समीकरण को संतुष्ट करेगा, तो समतल के समीकरण में इसका मान रख देते हैं तो मिल जाएगा three into three R plus two minus two into minus two R minus one plus R plus three equal to nine. तो ये nine R plus six minus minus plus four R plus two plus R plus three equal to nine. ये सिक्स प्लस थ्री नाइन और ये नाइन कैंसिल हो गया, तो ये nine R plus R ten R और ये four, that is fourteen R. Fourteen R plus two equal to zero, इसको सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा r equal to minus two by fourteen, that is minus one by seven. तो बिंदु एन के निर्देशांक So three r plus two, तो three into minus one by seven plus two minus two minus one by seven minus one और minus one by seven plus three है। अब इसको सॉल्व करते हैं तो अल्टीमेटली हमें मिल जाएगा eleven by seven minus five by seven और ट्वेंटी बाई सेवन। माना P two minus one three का प्रतिबिंब M x two y two z two है, ये जो बिंदु है M, ये x two y two z two है, तब P और M का मध्य बिंदु N है। तो इस बिंदु का निर्देशांक N का निर्देशांक हमें मिल गया, P का निर्देशांक मिल गया है, तो M का निर्देशांक हम ज्ञात कर सकते हैं। तो x two plus two upon two equal to eleven by seven, यहां से सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा x two equal to twenty two by seven minus two, solve करने पर मिल जाएगा एट बाई सेवन। इसी प्रकार y two, y two minus one upon two equal to minus five by seven, तो यहाँ से आपको मिल जाएगा y two equal to minus ten upon seven plus one, that is minus three by seven, और जेड टू माइनस, माइनस नहीं, यहाँ पे प्लस आएगा, z two plus three upon two that is equal to twenty by seven, तो यहाँ से मिल जाएगा z two equal to forty by seven minus three that is nineteen by seven. तो हमें जो अभिष्ट बिंदु का प्रतिबिंब या अभिष्ट प्रतिबिंब बिंदु का निर्देशांक, प्रतिबिंब बिंदु का निर्देशांक हमें जो ज्ञात करना था ये है eight by seven minus three by seven और नाइनटीन बाई सेवन, जो कि हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था।
तो हमने जो देखा कि बिंदु का समतल के सापेक्ष प्रतिबिंब ज्ञात करना है तो उसे हम जियोजेब्रा से सॉल्व करते हैं। तो मान लेते हैं कि जो पॉइंट का कोऑर्डिनेट है ये है टू माइनस वन थ्री, इसे हमने ए नाम दिया है। अब दूसरा जो हमारा समतल है three x minus two y plus z equal to nine, ये हमें समतल मिल गया।
यहाँ से हम रोटेट कर सकते हैं और इस तरीके से आप देख सकते हैं कि ये प्लेन है और प्लेन के लेफ़्ट साइड पर आपको पॉइंट ए दिखाई दे रहा है। तो हमें रिफ्लेक्शन अबाउट प्लेन आइडेंटिफाई करना है। तो जिस ऑब्जेक्ट को रिफ्लेक्ट करना है, ये हमारा पॉइंट ए है। किस ऑब्जेक्ट के रिस्पेक्ट में करना है तो ये प्लेन है। तो ये हमें ए डैश प्राप्त हो चुका है और ए डैश का जो कोऑर्डिनेट है वो ये है 1.14 point minus zero point four three and point seven one. तो हमें जो वैल्यू मिली थी eight by three minus three by seven और नाइनटीन बाई सेवन, उसको कैलकुलेट करेंगे तो आपको तो ये हमारा जो आंसर है वो मैनुअल तरीके से जो हमने सॉल्व किया तो दोनों आंसर से मैच कर रहा है।
ऋण तीन सात ऋण सात यह बिंदु का निर्देशांक है का एक्स वाई समतल पर प्रतिबिंब ज्ञात कीजिए। तो समतल एक्स वाई का जो समीकरण होता है वो z equal to zero होता है और z समतल z equal to zero इस समतल पर अभिलंब की जो दिक कोज्या है यह हमें मिल जाएगा शून्य शून्य एक। तो सरल करते हैं। समतल एक्स वाई का समीकरण z equal to zero है और यहाँ से z equal to zero समतल पर अभिलंब की दिक कोज्या शून्य शून्य एक है। माना कि z equal to zero पर बिंदु बिंदु को हम P मान करके चलते हैं कि ऋण तीन सात ऋण सात से डाले लंब का लंब पाद n है, तब हम पी एन का समीकरण यदि लिखें तो हमें मिल जाएगा x minus minus plus three upon zero equal to y minus seven upon zero equal to z minus seven upon one. अब मान करके चलते हैं कि ये r के बराबर है, तो यहाँ से हम उस रेखा पर स्थित किसी बिंदु का निर्देशांक ज्ञात कर सकते हैं। तो रेखा पर स्थित
बिंदु के निर्देशांक। So ultimately x equal to आपको मिल जाएगा zero, zero into r that is zero और माइनस थ्री पक्षांतर करेंगे तो। इसी प्रकार y equal to seven, so z equal to r plus seven है। तो ये जो हमें निर्देशांक मिल रहा है माइनस थ्री सेवन और आर प्लस, यहाँ पर माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा, तो हमें यहाँ पर जो मिलने वाला है निर्देशांक ये आर माइनस सेवन मिलेगा। तो इस प्रकार रेखा पर स्थित बिंदु के निर्देशांक हमें मिल चुके हैं। यदि यह z equal to zero पर स्थित है, यदि यह z equal to zero पर स्थित है तब इसका y निर्देशांक, इसका जो z निर्देशांक है वो इसके निर्देशांक के इक्वल होगा। तो यहाँ से मिल जाएगा r equal to seven, r equal to seven मिल गया तो बिंदु n का निर्देशांक मिल जाएगा। अतः इसलिए बिंदु n के निर्देशांक माइनस थ्री सेवन जीरो है। अब बिंदु P, बिंदु P क्या था? Minus three seven minus seven, और बिंदु N क्या है? माइनस थ्री सेवन जीरो। माना P का प्रतिबिंब M x two y two z two है, तो ये मान के चलते हैं कि ये P है, ये, ये बिंदु N है और इतनी दूरी पर स्थित कोई बिंदु M है, तो N जो है ये P और M का मध्य बिंदु है। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं minus three plus x two upon two equal to minus three. यहाँ से सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा x two equal to minus six plus three that is minus three. Similarly seven plus y two upon two equal to seven, तो आपको मिल जाएगा y two equal to fourteen minus seven that is seven. और इसी प्रकार तो यहाँ पर हम लिखेंगे minus seven plus z two upon two equal to zero, तो यहाँ से आपको मिल जाएगा z two equal to seven. तो इस प्रकार हमें जो बिंदु चाहिए था, अभिष्ट बिंदु के निर्देशांक माइनस थ्री सेवन सेवन है, जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था।
दी हुई रेखा को एक दिए हुए समतल पर होने की शर्त। Conditions for a line to lie on a plane.
माना कि रेखा का समीकरण है x minus x one upon L equal to y minus y one upon m equal to z minus z one upon n. माना यह समीकरण एक है। समतल का समीकरण है a x plus b y plus c z plus d equal to zero. माना कि यह समीकरण दो है। सरल रेखा एक समतल दो पर स्थित है, अतः रेखा का प्रत्येक बिंदु समतल में स्थित होगा। रेखा एक बिंदु x1, y1, z1 से होकर जाती है। यह बिंदु समतल में भी स्थित होगा तथा समतल के समीकरण को संतुष्ट करेगा। तो हमें मिल जाएगा a x one plus b y one plus c z one plus d equal to zero. माना यह समीकरण तीन है। रेखा एक समतल दो पर स्थित है, अतः रेखा एक समतल दो के समांतर होगा तथा समतल दो का अभिलंब रेखा एक पर लंब होगा। तो इस प्रकार इस स्थितियों से हम यह लिख सकते हैं कि A L plus B M plus C N equal to zero. माना यह समीकरण चार है। अतः रेखा एक के समतल दो में स्थित होने का प्रतिबंध समीकरण दो और समीकरण चार है। दो रेखाओं के समतलीय होने का प्रतिबंध, condition for two lines to the coplanar. माना रेखाओं के समीकरण है x minus x one upon L one equal to y minus y one upon m one equal to z minus z one upon n one. ये समीकरण एक है। और दूसरा समीकरण है x minus x two upon L two equal to y minus y two upon m two equal to z minus z two upon n two. वह समतल जिसमें रेखा एक स्थित होगा उसे हम लिखेंगे a into x minus x one plus b into y minus y one plus c into z minus z one equal to zero. माना यह समीकरण तीन है और A L one plus B M one plus C N equal to zero, यह समीकरण चार है। रेखा दो समतल में भी स्थित होगा यदि a into x two minus x one plus b into y two minus y one plus c into z minus z one equal to zero मिलेगा। ये समीकरण पांच है और A L two plus B M two plus C N two equal to zero समीकरण छह। समीकरण चार, पांच और छह से हम लिख सकते हैं डिटर्मिनेंट या सारणिक के रूप में, जिसके यह थ्री बाई थ्री का एक डिटर्मिनेंट या सारणिक है, जिसके रो के एलिमेंट है L one M one N one, X two minus X one, Y two minus Y one और Z two minus Z one और L two M two N two equal to zero. यदि दूसरे रो को पहले रो से रिप्लेस कर दिया जाए तो हमें मिल जाएगा। डिटर्मिनेंट है ये भी थ्री बाई थ्री का, जिसके अवयव हैं रो के फॉर्म में। X two minus x one, y two minus y one, z two minus z one, then L one M one N one और L two M two N two. यही दो रेखाओं के समतलीय होने की अभिष्ट शर्त है तथा रेखा एक और दो से होकर जाने वाली समतल का समीकरण होगा x minus x one, y minus y one, z minus z one, L one M one N one और L two M two N two. ये डिटर्मिनेंट के फॉर्म में है, इक्वल टू ज़ीरो मिलेगा।
अब हमें यह सिद्ध करना है कि दो रेखाएँ समतलीय हैं। रेखाएँ x plus one by three equal to y plus three upon five equal to z plus five upon seven और x minus two upon one equal to y minus four upon three equal to z minus six upon five. ये दोनों रेखाएँ समतलीय हैं, ऐसा हमें सिद्ध करना है। तो तो जैसा कि आप जानते हैं कि यदि रेखाएँ x minus x one upon L equal to y minus y one upon m, इसको एल वन एम वन और एन वन ऐसा नाम दे देते हैं, तथा x तथा x minus x two upon L two equal to y minus y two upon m two equal to z minus z two upon n two समतलीय होंगे। यदि एक डिटर्मिनेंट लेते हैं सारणिक x two minus x one, y two minus y one और z two minus z one, L one M one N one और L two M two N two, यदि ये इक्वल टू ज़ीरो होता है तो हम यह कह सकते हैं कि दोनों रेखाएँ जो है यह समतलीय है। यहाँ पर प्रश्न में जो दिया गया है इसके अनुरूप x1 का जो मान है यह ऋण एक है, y1 का जो मान है यह ऋण तीन है और z1 का जो मान है यह ऋण फाइव, ऋण पाँच है। L1 का मान तीन, m1 का मान पाँच और n1 का मान सात है। इसी प्रकार x2 equal to two, y two equal to four और z two equal to six, L two equal to one, M two equal to three और एन टू इक्वल टू फाइव। तो इसमें हम मान रख करके देखते हैं x two minus x one, तो माइनस माइनस प्लस, तो ये मिल जाएगा थ्री, Then y two minus y one तो four minus minus plus three that is seven. Then z two minus z one, six plus five that is eleven. Then L one five three five seven one three five. तो इस प्रकार three seven eleven, three five seven और वन थ्री फाइव। इसको हम सॉल्व करके देखते हैं। तो प्रथम पंक्ति के सापेक्ष हम प्रसार कर रहे हैं तो मिल जाएगा three into five into five that is twenty five minus seven into three twenty one minus seven into five into three that is fifteen minus seven into one seven plus eleven into three into three nine minus five into one five. तो यहाँ से मिल जाएगा तीन और यहाँ से चार, चार तिया बारह, फिर ऋण पंद्रह ऋण सात आठ मिल जाएगा और आठ और सात का गुणा करेंगे तो मिल जाएगा छप्पन। फिर नौ और पाँच, नौ ऋण पाँच करेंगे मिल जाएगा चार और गुणा करेंगे मिल जाएगा चवालीस। तो देखिए इन दोनों को ऐड कर दीजिए, fifty six minus fifty six ultimately आपको मिल रहा है जीरो। अतः यह कह सकते हैं कि अतः रेखाएं समतलीय है और यही हमें सिद्ध करना था। तो प्रश्न दिया गया है कि सिद्ध कीजिए कि रेखाएं x minus three equal to y plus four upon minus three equal to z minus five upon three और x minus four equal to y minus five upon three equal to z plus six upon minus four एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती है तथा प्रतिच्छेद बिंदु के निर्देशांक ज्ञात कीजिए। तो पहले हम दी गई रेखाओं के समीकरण लिखते हैं। दी गई रेखाओं के समीकरण, पहला है x minus three upon one equal to y plus four upon three minus three है और z minus five upon three, मान लेते हैं कि ये r है। और दूसरा जो समीकरण दिया है ये है x minus four upon one equal to y minus five upon three equal to z plus six upon minus four equal to r dash. हम यह मान करके चलते हैं। तो माना कि ये रेखा एक है और ये रेखा दो है। तो अब हम रेखा एक पर स्थित किसी बिंदु के निर्देशांक निकालते हैं।
तो ये जो प्रथम पद है और अंतिम पद की तुलना करेंगे तो मिल जाएगा x equal to r plus three, r plus three. Second term और लास्ट टर्म की तुलना करेंगे मिल जाएगा minus three r minus four, minus three r minus four. और लास्ट थर्ड टर्म और लास्ट टर्म की तुलना करेंगे तो मिल जाएगा three r plus five z का मान, थ्री आर प्लस फाइव। इसी प्रकार रेखा दो पर स्थित किसी बिंदु के निर्देशांक, ये आपको मिल जाएगा पहला और अंतिम को तुलना कीजिए r dash plus four, r dash plus four, दूसरा three r dash plus five और minus four r dash minus six है। अब बात यह है कि रेखा एक और दो का प्रतिच्छेद बिंदु है, तो रेखा एक और दो के प्रतिच्छेद बिंदु के लिए के लिए मान लेते हैं कि ये ए है और ये बी है, के लिए ए और बी समपाती होंगे। तो इसका एक्स कोऑर्डिनेट इसके एक्स कोऑर्डिनेट के बराबर होगा, इसका वाई कोऑर्डिनेट इसके वाई कोऑर्डिनेट के बराबर होगा और इसका जेड कोऑर्डिनेट इसके जेड कोऑर्डिनेट के बराबर होगा। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं r plus three equal to r dash plus four और मान लेते हैं कि समीकरण तीन है। इसी प्रकार minus three r minus four equal to three r dash plus five समीकरण चार और three r plus five equal to minus four r dash minus six समीकरण पाँच। तो समीकरण चार और पाँच को यदि हम जोड़ देते हैं तो समीकरण चार धन समीकरण पाँच से, तो left hand side left hand side के left hand side left hand side के साथ ऐड होगा और right hand side right hand side के साथ, तो minus three r plus three r ये कैंसिल हो जाएगा, five minus four that is one, so ये मिल रहा है one equal to minus three r dash minus four r dash, this is r minus r dash, और यहाँ से मिल जाएगा माइनस वन। तो आर डैश का मान यदि हमें निकालने का आ जाए तो हम लिखेंगे minus one minus one that is minus two. R dash का मान हमें मिल गया माइनस टू। अब आर डैश का मान हम किसी भी समीकरण में रख सकते हैं तीन, चार या पांच में। तो समीकरण तीन से R equal to R dash plus four minus three, तो ये आर डैश प्लस वन हो जाएगा। आर डैश का मान है minus two, minus two plus one that is minus one. तो यहाँ से आपको मिल रहा है r equal to minus one. अब आर और आर डैश का मान हमें प्राप्त हो चुका है, तो आर व आर डैश जो समीकरण तीन, चार और पाँच को संतुष्ट करते हैं और यही जो है, यही से सिद्ध होता है कि समी यही से सिद्ध होता है कि दोनों रेखाएँ एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती है। तुम लिखेंगे कि स्पष्ट है कि आर व आर डैश का मान समीकरण तीन, चार तथा पाँच को संतुष्ट करते हैं, अतः सिद्ध होता है कि दोनों रेखाएँ एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती है। अब प्रतिच्छेद बिंदु का निर्देशांक याद करना है तो आर और आर डैश का मान जो है समीकरण एक पे पहले रख देते हैं और फिर तुलना करके वह मान ज्ञात कर लेते हैं। अतः आर का मान अतः आर का मान समीकरण एक में रखने पर प्रतिच्छेद बिंदु, देखिए आर इक्वल टू हमें मिला माइनस वन, तो यहाँ पर रख देते हैं minus one plus three, this is two. R equal to फिर से माइनस वन रखिए तो माइनस और minus plus three minus four minus one और my three into minus one minus three minus three plus five that is two, तो टू माइनस वन टू, यह प्रतिच्छेद बिंदु के निर्देशांक है और यही हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था।
तो अभी हमने जिस प्रश्न को मैथमेटिकल मेथड से सॉल्व किया था उसे जियोजेब्रा से देखते हैं कि बोला गया है कि सिद्ध कीजिए कि जो रेखा का समीकरण दिया गया है ये एक प्रतिच्छेद करती है और प्रतिच्छेद बिंदु के निर्देशांक ज्ञात कीजिए। तो सपोज हमने लिखा x minus three is equal to y plus four upon minus three is equal to z minus five upon three, ये हमारे पहला रेखा। फिर दूसरी रेखा है x minus four is equal to
X minus four equal to y minus five upon three equal to z plus six upon minus four enter. जैसे ही आप दोनों हमने इक्वेशन टाइप कर लिया, आप ऑटोमेटिकली देख सकते हैं ग्राफिकल एरिया में कि ये जो दोनों लाइन है एक दूसरे को एक पर्टिकुलर पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रही है। उसका कोऑर्डिनेट आइडेंटिफाई करने के लिए इस बटन पर क्लिक करेंगे। ये इंटरसेक्शन का ऑप्शन है, ये हमारा पहला ऑब्जेक्ट और ये हमारा दूसरा ऑब्जेक्ट। जैसे ही मैंने क्लिक किया, पॉइंट ए ऑटोमेटिकली आ चुका है। ये पॉइंट का कोऑर्डिनेट है टू माइनस वन, जो कि हम, हमने जो मैनुअल मेथड से सॉल्व किया था वहाँ पर भी हमें यही कोऑर्डिनेट मिला था। तो इस तरीके से ये क्रॉस वेरीफाई।